गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में हड़प्पा स्थल रोपड़ के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता या फिर हड़प्पा सभ्यता दोनों एक ही हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता और जो हड़प्पा सभ्यता है इसके बारे में हमने महत्वपूर्ण तथ्य और सिंधु घाटी सभ्यता के जो सात स्थल हैं, जो सॉरी जो सात नगर हैं उनके बारे में भी हमने पढ़ा। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, चन्हुदड़ो, लोथल, धोलावीरा, इन सब के बारे में हमने पढ़ लिया है। अब हम ऐसे स्थलों के बारे में पढ़ेंगे जो सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख ऐसे स्थल हैं जो परीक्षा में कई बार पूछे जाते हैं। तो देखिएगा, रोपड़। रोपड़ में स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात सब सर्वप्रथम उत्खनन किया गया था। तो क्वेश्चन आ सकता है कि भाई स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद स, सबसे पहले उत्खनन का कार्य कहाँ पर किया गया? वो है रोपड़। और रोपड़ का जो आधुनिक नाम है वह है रूपनगर। रोपड़ के खोजकर्ता कौन है? रोपड़ के खोजकर्ता बी.बी. लाल हैं। और रोपड़ की खोज कब की गई? 1950 में। तो रोपड़ की खोज 1950 में बी.बी. लाल द्वारा की गई। रोपड़ कौन सी नदी के किनारे स्थित है? सतलज, सतलज नदी। तो सतलज नदी के किनारे रोपड़ स्थित है। रोपड़ कौन से स्थान में, कौन से स्थान पर स्थित है? रोपड़ है वह भारत में पंजाब में स्थित है। तो रोपड़ है वह सतलज नदी के किनारे पंजाब, भारत के पंजाब में। और इसकी खोजकर्ता, इसके खोजकर्ता हैं बी.बी. लाल और 1950 में। और अगला क्वेश्चन बनता है इसमें कि रोपड़ का उत्खनन का कार्य किसने करवाया और कब करवाया? तो रोपड़ के उत्खनन का कार्य 1955-56 ईस्वी में यज्ञदत्त शर्मा ने करवाया। तो रोपड़ का उत्खनन का कार्य किसने करवाया? 1955-56 में। कब, किसने करवाया? यज्ञदत्ता, यज्ञदत्त शर्मा ने। तो यज्ञदत्त शर्मा ने रोपड़ के उत्खनन का कार्य करवाया। कब करवाया? 1955-56 में। ठीक है, अब देखिएगा कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं जो रोपड़ के बारे में बताई गई हैं। तो कुत्ते के साथ मानव के स्वाधान के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है ना। और हमने एक और भी चीज़ पढ़ी थी, जो नवपाषाण काल है उसमें कि भाई जो कुत्ते के साथ मानव के स्वाधान के साक्ष्य सबसे पहले नवपाषाण काल में मिले हैं, और वो कहाँ से मिले हैं? बुर्ज होम से मिले हैं। बुर्ज होम कहाँ? कश्मीर में, ठीक है ना। ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि सिंधु घाटी सभ्यता का ऐसा कौन सा स्थल है जहाँ से कुत्ते के साथ मानव के समाधान के साक्ष्य मिलते हैं, वो तो आपका रोपड़। और जैसे कि आपका प्राग ऐतिहासिक काल का एक पार्ट था जो हम पढ़ रहे थे, नवपाषाण काल, ठीक है। तो प्राग ऐतिहासिक काल या फिर पाषाण काल में नवपाषाण काल, नवपाषाण काल में कुत्ते के साथ मानव के समाधान के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, और वो कहाँ से? बुर्ज होम से प्राप्त हुए हैं। यह आपको ध्यान में रखने वाली बात है, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। और रोपड़ से तांबे की कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है, रोपड़ से तांबे की कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। यहाँ संस्कृति के पांच चरण मिलते हैं जो इस प्रकार से हैं। रोपड़ से संस्कृति के पांच चरण हैं, कौन से? हड़प्पाकालीन रोपड़, चित्रित धूसर मृदभांड, उत्तरी काले पोलिस वाले, कुषाण और गुप्तकालीन और मध्यकालीन मृदभांड, ठीक है ना। रोपड़ से मिले ऐसे अन्य महत्वपूर्ण साक्ष्य और देखिएगा। रोपड़ से मिट्टी के बर्तन, आभूषण, चार्ट, फलक एवं तांबे की कुल्हाड़ी मिली है। यहाँ पर मिले मकानों के अवशेषों से लगता है कि यहाँ के मकान पत्थर एवं मिट्टी से बनाए गए थे। रोपड़ से शवों को अंडाकार गड्ढों में दफनाया जाता था, ऐसे साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। एक स्थान से शवाधान के लिए प्रयोग होने वाले ईंटों का एक छोटा कमरा भी मिला है। देखिएगा इस चित्र में ये यहाँ पे कुत्ते की हड्डियां प्राप्त हुई हैं मनुष्य के शवाधान के साथ, ठीक है। कुछ शवाधान से मिट्टी के पकाए गए आभूषण, शंख की चूड़ियां, गोमेद पत्थर के मनके, तांबे की अंगूठियां आदि प्राप्त हुई हैं। रोपड़ से एक ऐसा कब्रिस्तान मिला है जिसमें मनुष्य के साथ पालतू कुत्ता भी दफनाया गया था। ऐसा उदाहरण किसी भी हड़प्पाकालीन स्थल से प्राप्त नहीं हुआ है, परंतु इस प्रकार का साक्ष्य नवपाषाण युग में बुर्ज होम कश्मीर से भी प्राप्त हुआ है। अब देखिए कई बार इनसे संबंधित क्वेश्चन आते हैं, वो देखिएगा। मध्य पाषाण काल के लोगों का पालतू जानवर क्या था? वो था कुत्ता। पुरापाषाण काल के लोगों द्वारा प्रयोग में लाया गया औजार क्या था? कुल्हाड़ी। मानव द्वारा प्रयोग में लाई गई सबसे पहली धातु क्या है? तांबा।
सिंधु सिंधु घाटी सभ्यता से मिला ऐसा स्थल जहां से मानव के समाधान के साथ कुत्ते के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं, वो कौन सा है? रोपड़। कुत्ते के साथ मानव के समाधान के साक्ष्य सबसे पहले कहाँ से तथा किस काल से मिले, वो है आपका नवपाषाण काल और बुर्ज होम कश्मीर। तो धन्यवाद छात्रों, आज हमने एक छोटा सा टॉपिक था रोपड़, जिसके बारे में इस वीडियो में पढ़ा है। और आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। और भी कोई इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए या फिर आपके कोई सुझाव हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thank you.